छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णु देव साय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। पत्र के माध्यम से सीएम साय ने अयोध्या धाम में श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के सफलतापूर्वक संपन्न होने पर छत्तीसगढ़ वासियों की भावनाओं को साझा किया है। मुख्यमंत्री ने अपने पत्र में लिखा है कि अयोध्या धाम से दिए गए संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी ने माता शबरी की भक्ति और भगवान राम के आने की प्रतीक्षा को जिस तरह रेखांकित किया, उसने छत्तीसगढ़ वासियों को द्रवित कर दिया है। सीएम साय ने आगे कहा कि पूरा देश और हम सभी छत्तीसगढ़वासी अयोध्या धाम के श्री राम जन्मभूमि में श्री राम लला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के सफलतापूर्वक संपन्न होने पर आह्लादित हैं। भारतीय जनमानस के इस सपन को आकार देने के पीछे करोड़ों राम भक्तों और सैकड़ों बलिदानियों के साथ आपके संकल्प की महती भूमिका है और छत्तीसगढ़ भगवान श्री राम का ननिहाल भी है, इसीलिए हमारी खुशी का कोई पारावार नहीं है। पूरे छत्तीसगढ़ में इस तिथि को रामोत्सव के रूप में मनाया गया। मैंने इस अवसर पर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का अवलोकन माता शबरी के पवित्र धाम शिवरी नारायण से करने का निश्चय किया। अभिजीत मुहूर्त के शुभ क्षणों में जब आपने श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा की तो ये हम सब के लिए उल्लास का, भावुकता का और गौरव का क्षण था। वहीं उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के संबोधन के संबंध में अपनी बात साझा करते हुए लिखा कि आपके ओजमयी, गरिमामयी और यशस्वी संबोधन को सुनना हम सब के लिए विलक्षण और प्रेरणादायी अनुभव रहा। रायपुर से संवाददाता भोलेश मिश्रा की रिपोर्ट।